So hello and a very warm welcome to all of you on the platform of Blade Learner K12. Here we are continuing our quick revision series, chapter 13, class 12th history, Mahatma Gandhi and The Nationalist Movement. कुछ दिनों से व्यस्तता थी सीयूईटी प्रोग्राम को लेके, सीयूईटी कोर्स को लेके, इसलिए मैं यूट्यूब पे वीडियो नहीं बना रहा था। अब जो है इसमें कोई भी डिले नहीं होगा। एंड अगर आपने हमारे सीयूईटी के डेमो लेक्चर्स को नहीं देखा है तो do check that out. आप वेबसाइट पे जाके लॉगिन करके देख सकते हैं, ऐप का लिंक हमने नीचे डाल दिया है वहाँ पे। अभी तो वो प्ले स्टोर पे लिस्टेड नहीं है, तो अभी ड्राइव फोल्डर में हमने डाला हुआ है, तो वहाँ से आप इंस्टॉल कर लें, वहाँ से डेमो लेक्चर्स देख लें। एंड if you want कि भाई हमें इनरोल करना है इसमें, क्योंकि सिलेबस हमने इस तरीके से वहाँ पे तैयार किया है कि टर्म टू की भी प्रिपरेशन आपके साथ में होती रहेगी। वॉच द डेमो लेक्चर्स, खुद जज करें, क्वालिटी को असेस करें, and then if you want enroll yourself. Coming to the chapter, so are you humanities student and क्या आप सीयूईटी 2022 के प्रिपरेशन को लेकर चिंतित है? तो Blade Learner here presents the most affordable and comprehensive course just for the humanities student, जिसमें हम लोग पांच डोमेन के सब्जेक्ट्स कवर करवा रहे हैं, history, political science, economics, geography and sociology. Live classes होंगे सारों के, विद द लैंग्वेज, इंग्लिश जो है लैंग्वेज के तौर पे हम लोग प्रोवाइड करवा रहे हैं। एंड सरप्राइजिंगली हम लोग इसमें जनरल टेस्ट को भी हमने इंक्लूड करा, इन केस जो डीयू के अलावा बाकी की यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट कर रहे हैं उनके लिए। तो इस जनरल टेस्ट की प्रिपरेशन में आपको quantitative aptitude, reasoning, GK static and current affairs की तैयारी कराई जाएगी with the material and the test series and everything comes at only 1499 की। और जो प्राइसिंग हमने रखी है वो एकदम 1499 से एक रुपये भी अधिक नहीं है। सो अभी के अभी आप नीचे जो लिंक दी गई है वहाँ से डेमो लेक्चर्स देखें, एंड अगर आपको डेमो लेक्चर्स पसंद आते हैं तो जल्दी से जल्दी अपने आप को इनरोल करें ताकि आपकी लाइव क्लासेस मिस ना हो जाए। पहले इस चैप्टर के कंटेंट्स को देखते हैं। इस चैप्टर के टाइटल में दिया हुआ है salt satyagraha and beyond. Salt satyagraha तक तो आपने टेंथ में पढ़ा हुआ है, इसके बाद की चीज़ें क्या है? क्रिप्स मिशन आता है हमारा, क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च करेंगे, कैबिनेट मिशन आएगा, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपने उसमें नहीं पढ़ा। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज होंगे, इलेक्शंस होंगे प्रोविंशियल असेंबलीज के, मुस्लिम लीग कैसे अपना जो बेस है वो बढ़ाएगी, तो इन सबको हम लोग इस चैप्टर में देखेंगे। वैसे पीछे की चीज़ें भी हैं। तो शुरुआत करते हैं कॉन्टेंट से कि what we have to study in this chapter. सबसे पहले देखेंगे कि Mahatma Gandhi का जो ये कैरेक्टर है वो कैसे डेवलप हुआ था, making of Gandhi. South Africa में जो सत्याग्रह किया उसको देखेंगे। फिर जब तक ये साउथ अफ्रीका में थे, साउथ अफ्रीका में इनके प्रवास के दौरान इंडिया में चीज़ें कैसे चल रही थी 1890 से लेकर 1915 में, इस दौरान कैसे कैसे चीज़ें जो है डेवलप होती है, वहाँ पे हम लोग पार्टीशन ऑफ बंगाल देखेंगे, स्वदेशी मूवमेंट को देखेंगे। Then जब गांधी जी इंडिया आते हैं तो रीजनल सत्याग्रह जो लॉन्च करते हैं खेड़ा में, चंपारण में, अहमदाबाद में, उनको देखेंगे। Then royal सत्याग्रह, ये एक, इसको भी आप नेशन वाइड सत्याग्रह तो नहीं कह सकते क्योंकि ये लिमिटेड था नॉर्थ इंडिया, स्पेसिफिकली पंजाब और मध्य प्रदेश तक के रीजन्स में, लेकिन इसने भी गांधी जी को नेशन वाइड फेम एक दिया। फिर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट लॉन्च करते हैं और किस तरीके से जो ये लोगों के लीडर बनते हैं, लोगों की सेंटिमेंट्स कैसे गांधी जी से जुड़ती है, क्या-क्या रीजंस थे उसके लिए, उसको देखेंगे।
इतने इनके सेल्फ रिलायंस के कॉन्सेप्ट को देखेंगे। आजकल आत्मनिर्भरता जो है वो बहुत ट्रेंडिंग शब्द है, तो इसको देखेंगे गांधी जी कैसे आत्मनिर्भरता को प्रीच किया करते थे। Then salt Satyagraha, one of the most crucial satyagraha, one of the most crucial nationalistic movement जो हमारे फ्रीडम हिस्ट्री में है। फिर सॉल्ट सत्याग्रह के बाद जो डायलॉग्स एंड नेगोशिएशंस होते हैं, बरतानिया की हुकूमत को पता चल चुका था कि अब हम लोग ज़्यादा दिनों तक यहाँ पे सस्टेन नहीं कर सकते हैं। और फिर उसके बाद बातचीत का दौर शुरू होता है। Then the climax, जब इंडिपेंडेंस मिलेगी हमें और साथ में बंटवारे का गम भी झेलना पड़ेगा। और लास्ट में देखेंगे कि Mahatma Gandhi को जानने के लिए कौन-कौन से सोर्सेज लोग रेफर करते हैं। सो, शुरुआत करते हैं Gandhi ji in South Africa, the making of Gandhi. South Africa में जो इनका कार्यकाल रहा है एज ए बैरिस्टर वहाँ पे गए थे एंड वहाँ पे पहली बार इन्होंने सत्याग्रह को इम्प्लीमेंट करा। सत्याग्रह है क्या basically? Satyagraha is a concept जिसमें हम लोग सत्य के लिए आग्रह करते हैं, नॉन वायलेंटली आग्रह करते हैं, अहिंसक तौर पे जो प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट होता है for a bigger cause, that is called satyagraha. वहीं पे उसी दौरान, एंड ये क्यों किया गांधी जी ने, क्योंकि साउथ अफ्रीका में जो रेसिज्म था, रेसिस्ट लॉज थे, वो बहुत ज़्यादा ही जुल्मी थे। मतलब आपने एक इंसिडेंट भी देखा होगा कि गांधी जी के पास पैसा था और उन्होंने सेकेंड एसी में शायद टिकट भी कटा ट्रेन का, बट उनको चलती ट्रेन से फेंक दिया गया जस्ट because कि वो गोरे नहीं थे, वो काले थे, डार्क कॉम्प्लेक्शन के थे। तो इस लेवल की रेसिज्म थी, तो इसके खिलाफ वो सत्याग्रह करते हैं। एंड उसी टाइम पे उन्होंने, चूँकि इन्हें एक प्लेटफॉर्म मिला, तो उन्होंने जो सबसे अहम चीज़ है उस पर बात की कि भाई जितने भी अभी लोग हैं इस सत्याग्रह में शामिल है साउथ अफ्रीका में, वो एक बात कान खोल के सुन ले कि हमें चाहे साउथ अफ्रीका में कामयाबी की बात हो या हिंदुस्तान में कामयाबी की बात हो, उस ज़माने में हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक ही था, वहाँ पे भी यहाँ पे भी, जब तक हमारे यहाँ रिलीजियस हारमोनी नहीं रहेगी तब तक हम लोग कामयाब नहीं हो सकते। ये जो अंग्रेज़ है, ये जो कॉलोनियल शक्तियाँ हैं, वो इसी बात पे तो घमंड करती है कि हम लोग आपस में बिखरे हुए हैं, तो हमें मुत्तहिद होना पड़ेगा, हमें एक जगह आना पड़ेगा, हमें यूनिफाइड होना पड़ेगा। एंड इन्होंने वहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन जो होता था लोअर कास्ट के लोगों के साथ, अनटचेबिलिटी, पार्डन टू से, लेकिन बहुत ज़्यादा ही ये घातक जुल्म किया जाता था। मतलब आप किसी कुएँ से पानी नहीं पी सकते, आप दुकानों में नहीं जा सकते, तो इस चीज़ों को हटाने की आवश्यकता थी, क्योंकि जब तक हम उनके इंटरेस्ट को नहीं रखेंगे, और तादाद किनकी ज़्यादा है, तादाद तो उन्हीं की ज़्यादा है। हमारा देश तो ऐसा नहीं कि सारे के सारे कैपिटलिस्ट हैं, सारे के सारे अपर मिडिल क्लास के लोग हैं, तो जब तक वो लोग पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, और वो लोग क्यों नहीं पार्टिसिपेट करते आपके नेशनलिस्टिक मूवमेंट में, क्योंकि आपने उनको स्पेस ही नहीं दिया हुआ है। आप उनको अपने घरों में नहीं घुसने देते, आप उनको अपने साथ बैठने नहीं देते, आप उनको अपने साथ पानी नहीं पीने देते। तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए गांधी जी ने गुजारिश की कि यहाँ भी करनी चाहिए, साउथ अफ्रीका में भी जो हो रहा है वो, एंड इंडिया में भी, क्योंकि इसके बिना हमें कामयाबी कहीं नहीं मिलेगी। Then he came back to India in 1915। उसके बाद वो अपने मेंटोर से मिलते हैं गोपाल कृष्ण गोखले, जो कांग्रेस के नरम दल के बहुत बड़े लीडर थे। दो दलों में ये बटा हुआ था कांग्रेस, वैसे तो ऑफिशियली तो 1907 में स्प्लिट होता है कांग्रेस में, आ, उससे पहले भी कांग्रेस में दो विचारधारा के लोग थे, एक नरम दल के लोग जिनको हम लोग कहते हैं मॉडरेट्स। मॉडरेट्स का क्या कहना था कि हम लोग अंग्रेज़ों से बातचीत करके, नेगोशिएट करके अपनी बातें मनवाएंगे। और एक तबका था एक्सट्रीमिस्ट का, जिसको रिवोल्यूशनरी भी कहते हैं, गरम दल के लोग। वो इस बात पे ज़्यादा जोर देते थे कि हमें अगर अहिंसक, हमें अगर हिंसक होना पड़े अपने फ्रीडम के लिए, अपने अधिकारों के लिए, तो हमें होना चाहिए, ठीक है। अहिंसक होने से हमने अभी तक देख लिया पचासी छियासी सालों में कुछ भी नहीं उखाड़ा हमने। तो इस बात को लेकर एंड गोपाल कृष्ण गोखले से ट्यूनिंग भी बैठती थी गांधी जी की, क्योंकि गांधी जी जो खुद, खुद भी एक अहिंसा के पुजारी थे, अहिंसा के प्रीचर थे। तो वो आते हैं जब, तो गोपाल कृष्ण गोखले ने उनसे कहा कि देखो तुम अभी हिंदुस्तान के लिए कुछ करना चाहते हो तो तुम्हें सबसे पहले यहाँ के लोगों को जानना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हारी परवरिश, तुम्हारी तरबियत जो है गुजरात में हुई है, उसके बाद तुम लंदन जाते हो, साउथ अफ्रीका जाते हो, तुम्हें ये नहीं पता कि उड़ीसा में लोग कैसे रहते हैं, तुम्हें ये नहीं पता कि साउथ इंडिया में लोगों की क्या प्रॉब्लम्स है, पंजाब में कैसे लोग रहते हैं। तो first know the people whom you are fighting for and then तुम जो है उसके लिए बढ़िया से लड़ पाओगे। तो फिर वो भ्रमण पे निकलते हैं। इसी दौरान वो बी एच यू के इनॉग्रेशन को भी अटेंड करते हैं। उनको इन्वाइट किया गया था क्योंकि साउथ अफ्रीका में उन्होंने अच्छा खासा फेम पाया था। और जब वो बी एच यू के इनॉग्रेशन में जाते हैं, B H U one of the first nationalistic university है। नेशनलिस्टिक यूनिवर्सिटी मतलब ऐसा नहीं कि यहाँ पे राष्ट्रवाद पढ़ाया जाता था, मतलब यहाँ का जो पैसा, जिसे, जिस, जिन पैसों से ये यूनिवर्सिटी बनी थी, वो पैसा राष्ट्रवादी लोगों के द्वारा आया था, वो यहाँ पे अंग्रेज़ों का कोई भी पैसा नहीं लगा हुआ था। तो जब वो जाते हैं वो भी बहुत खुश थे कि भाई अब एक राष्ट्रवादी यूनिवर्सिटी जो है वो बनने जा रही है। और बी एच यू के इनॉग्रेशन में जब वो पहुँचते हैं तो उन्होंने देखा कि यहाँ पे सारे बड़े लोग आए हुए हैं, बड़े बड़े वकील हैं, बिजनेसमैन हैं, बड़े बड़े राजघराने के लोग हैं, लेकिन यहाँ पे कोई भी गरीब मजदूर या किसान की प्रतिनिधि, आ, किसान लोग नहीं है और ना ही उनके प्रतिनिधित्व करने वाला कोई आदमी है। तो वहाँ पे कहते हैं कांग्रेस लीडरशिप से, उस ज़माने में कांग्रेस ही थी एकमात्र पार्टी, तो उनसे कहते हैं कि आपने ये बहुत बड़ी गलती की है, एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी का यहाँ पे उद्घाटन होने जा रहा है जिसमें कि सारे लोग आके पढ़ेंगे, एक बैरिस्टर का लड़का भी पढ़ेगा, एक मजदूर की लड़की भी आके पढ़ेगी, तो यहाँ पे आपने उनको क्यों नहीं इन्वाइट किया है? जब तक हम लोग इस नेशनलिज्म को एलीट फिनोमिनन की तरह ट्रीट करते रहेंगे, एलीट फिनोमिनन मतलब जब तक इनमें केवल बड़े तबकों के लोगों का इंटरेस्ट शामिल रहेगा कि वकीलों को क्या चाहिए, व्यापारियों को क्या चाहिए, राजघरानों को क्या चाहिए, प्रिंसली स्टेट्स को क्या चाहिए, तब तक हमें कोई कामयाबी नहीं मिलेगी। क्योंकि इनकी तादाद आप देखें, इनकी तादाद बहुत कम है उन लोगों से जो खेतों में काम करते हैं, जो लोगों के बर्तन मांजते हैं, जो कपड़ा धोते हैं, जो, आ, लोगों के सामानों को ढोते हैं, तो आपको उनको शामिल करना पड़ेगा। और असली जो दर्द है वो तो वो लोग झेल रहे हैं। सो, ये जो एलीट फिनोमिनन बन चुका हमारा नेशनलिज्म, इसको हमें ओपन फॉर ऑल करना पड़ेगा, सारे लोगों को इसमें शामिल करना पड़ेगा, तभी ये जो नेशनलिज्म है ये एक मास मूवमेंट में तब्दील होकर बरतानिया की हुकूमत को प्रेशराइज कर सकता है। So this thing Gandhi ji basically emphasised upon. तो उन्होंने पहला जो अपना कैरेक्टर था वो दिखाया 1915 में, जब 1919 में सॉरी इनॉग्रेशन में जब वो बी एच यू के जाते हैं, तो क्लियरली कह दिया कि हम जो नेशनलिस्टिक मूवमेंट का, अ, विजन अभी तक हम लोगों ने देखा है उसमें आपने कहीं भी गरीबों के इंटरेस्ट को, किसानों के इंटरेस्ट को शामिल नहीं किया है। You have to do this, आपको अपने जेवरों को उतार के फेंकना पड़ेगा ताकि आपके साथ वो जो तबका है वो जुड़ सके, और जब तक वो तबका नहीं जुड़ेगा तब तक आप जेवर पहने रहोगे एंड बरतानिया के गुलाम बनते रहोगे। That is a thing. अब उसके बाद गांधी जी जितने दिन साउथ अफ्रीका में रहे उस बीच क्या क्या डेवलपमेंट्स है उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले पार्टीशन ऑफ बंगाल की बात करेंगे, then स्वदेशी मूवमेंट की बात करेंगे, then सूरत में जो कांग्रेस सेशन में कांग्रेस दो टुकड़ों में बढ़ जाता है उसकी बात करेंगे। Partition of Bengal, Lord Curzon को ये पता था 1905 में कि अगर हमने इंडिया के लोगों को रिलीजियस लाइंस पे नहीं तोड़ा तो यहाँ के लोग यूनिफाइड होकर हमारा जीना हराम कर देंगे। उन्होंने ठीक ऐसा ही किया। बंगाल एक बहुत बड़ा सूबा था, इसको दो टुकड़ों में बांट दिया गया। एक टुकड़े का नाम ईस्ट में जो था उसका नाम दे दिया गया ईस्ट बांग्ला, ईस्ट, ईस्ट बंगाल, ठीक है, जो कि आज का बांग्लादेश है, और एक टुकड़ा था वेस्ट बंगाल, ठीक है। तो ये वेस्ट बंगाल आज का जो हमारा प्रोविंस है वो है, और ईस्ट बंगाल इसमें असम के भी कुछ इलाके थे, उन सबको मिला के अभी बांग्लादेश जो है वो बना हुआ है। बंगाल पहले बहुत बड़ा हुआ करता था। तो इसको उन्होंने कहा, उन्होंने क्या रीज़न दिया कि हमने बंगाल को इसलिए डिवाइड किया है क्योंकि बंगाल जो है बहुत बड़ा प्रोविंस है एंड इस पर हम लोग अच्छे से रूल नहीं कर पा रहे थे, सारे तबकों पे ध्यान नहीं दे पा रहे थे, तो इसलिए हमने सोचा कि दो पार्ट में बांट लेते हैं। देखो, बंगाल को डिवाइड करने में कोई आपत्ति नहीं थी किसी को, आप डिवाइड करें, बड़ा स्टेट है, आपको एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ों में फैसिलिटेट करेगा, लेकिन आपने जो डिवीज़न किया है वो कम्युनल लाइंस पे किया। हुआ क्या था, वेस्ट बंगाल में हिंदुओं की मेजॉरिटी थी, ईस्ट बंगाल में मुसलमानों की मेजॉरिटी थी। अब यहाँ पे मेजॉरिटी मुसलमानों की ईस्ट बंगाल में, तो ऑब्वियसली यहाँ की जो अथॉरिटी है वो मुसलमानों को ज़्यादा अपीज़ करने की कोशिश करेगी, उनके लिए ज़्यादा काम करने की कोशिश करेगी। इससे क्या होगा, ईस्ट बंगाल में जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनके और मुस्लिम्स के बीच कॉन्फ्लिक्ट पैदा होगा कि सारा का सारा जो बेनिफिट है ये तो मुसलमान ही उठा रहा है, हमें यहाँ पे आ, गैर की तरह देखा जाता है। तो इससे क्या होगा, ईस्ट बंगाल में रिलीजियस इम्बैलेंस होगा, मतलब यहाँ पे इनस्टेबिलिटी आएगी। और ऐसे ही वेस्ट बंगाल में जो हिंदू मेजोरिटी है तो यहाँ पे अथॉरिटी सारे के सारे हिंदू को प्रेफर करेगी, उनको खुश करने की कोशिश करेगी, तो यहाँ पे जो नॉन हिंदूज़ है वो फिर नाराज़ हो जाएंगे, तो यहाँ पे भी हमारा जो कम्युनल बैलेंस है वो बिगड़ जाएगा। तो बेसिकली ये वेस्ट बंगाल और ईस्ट बंगाल, चूँकि बंगाल को इसलिए तोड़ना ज़रूरी था, बंगाल से ही उन्हें सबसे ज़्यादा खतरा था, सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग एंड सबसे ज़्यादा सेंसिबल जनता जो थी उस ज़माने में बंगाल की ही थी। अगर इसको नहीं तोड़ा जाता, बाकी सब में तो वही खून तलवार वगैरह वो लोग जानते थे। बंगाल से आप देखोगे सोशल रिफॉर्मर्स बहुत सारे निकले हैं, फ्रीडम मूवमेंट के भी बीज यहीं से निकलते हैं, बहुत सारे रिवोल्यूशनरीज भी वहाँ से निकले हैं। अगर किसी को लगता है कि यहाँ से केवल शांत स्वभाव के लोग निकलते थे तो ऐसा नहीं है। आपने जुवेंटस के बारे में नहीं पढ़ा होगा, एक वो ग्रुप था बंगाल रिवोल्यूशनरीज का, जहाँ से खुदीराम बोस, अशफाकुल्ला खान जैसे लोग निकलते हैं। तो इस चीज़ को आप कभी ना समझे कि बंगाल से केवल नरम दल जैसे लीडर ही निकलते थे, मॉडरेट्स ही निकलते थे। तो बंगाल को यहाँ पे कम्युनल डिवाइड किया गया। इसको लेके अगले साल 1905 में डिवीजन हुआ और अगले साल तो लीडर्स ने कहा कि ब्रिटिशर्स ऐसा कैसे कर पाते हैं, because ये जब तक इकोनॉमिकली नहीं कमज़ोर होंगे तब तक हम इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। जब तक ये इकोनॉमिकली मजबूत रहेंगे और पॉलिटिकली भी मजबूत वैसे ही रहेंगे, इकोनॉमी पैसा है तो पॉलिटिकली भी मजबूत है, हमें सबसे पहला जो काम इन्हें करना है वो इन्हें इकोनॉमिकली कमज़ोर करना है। और इंडिया के लोग ही इन्हें इकोनॉमिकली मजबूत कर रहे थे। कैसे? क्योंकि बाहर के जो सामान थे, ब्रिटेन के सामान ज़्यादातर इंडिया में ही खरीदे जाते थे। इंडिया में सबसे पहले जब वो आते हैं ब्रिटिशर्स तो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन करते हैं, यहाँ के हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को बर्बाद करके रख देते हैं।
उसके बाद इंडियंस के पास ऑप्शन ही नहीं बचा बाहर के सामानों को ख़रीदने के अलावा। तो जितने भी कांग्रेस के लीडर्स लीडर्स थे, उन्होंने कहा कि हमें सबसे पहले जो ब्रिटेन में बने हुए सामान है, उनको ख़रीदना बंद करना पड़ेगा। जब वो बिकेंगे नहीं तो इनके पास पैसा नहीं आएगा, जब इनके पास पैसा नहीं होगा तो इकोनॉमिकली कमज़ोर होंगे एंड फिर ये पॉलिटिकली भी खुद ब खुद कमज़ोर हो जाएँगे। तो इसी स्वदेशी मूवमेंट में 1906 में जो लॉन्च किया गया तो भारी तादाद में आपने सुना होगा फॉरेन गुड्स ला के जलाए जा रहे थे, लोग फेंक रहे थे और सामूहिक इसका दहन होता था। और 1906 में जो स्वदेशी मूवमेंट लॉन्च हुआ, उसमें कुछ ज़्यादा खास सक्सेस मिलती नहीं है। खास करके जो मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट थे, इनके बीच तनाव ज़्यादा ही बढ़ जाता है। मॉडरेट्स कहते हैं कि हम जो स्वदेशी मूवमेंट जो चलाया है, उसमें बहुत सक्सेस हमें मिली है। एक्सट्रीमिस्ट कहते थे कि उसको थोड़ा सा अगर और इंटेंस करते तो इसके प्रभाव बंगाल के बाहर भी जा सकते थे। तो यहाँ पे एक सेशन होना था 1907 में सूरत में और यहाँ पे ऑफिशियली जो है कांग्रेस दो टुकड़ों में बट गया, एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स। मॉडरेट्स जो कुछ कुछ लीडर थे उनके नाम मैं बता देता हूँ, एम जी रानाडे हो गया, मोहम्मद अली जिन्ना हो गए, आपके गोपाल कृष्ण गोखले हो गए, ये सारे लोग दादा भाई नौरोजी हो गए। और जो एक्सट्रीमिस्ट है उनमें सबसे बड़ा नाम आता है लाल बाल पाल का, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल, ये भी बंगाल से थे, ये भी बहुत बड़े एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे। और जितने भी रिवॉल्यूशनरी थे यंग, वो सब एक्सट्रीमिस्ट को फेवर करते थे, चाहे राम प्रसाद बिस्मिल की बात करें, अशफाकुल्ला खान की बात करें, भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद की बात करें। सूरत स्प्लिट हो चुका है, कांग्रेस अब कमज़ोर हो चुकी है, एक्सट्रीमिस्ट सबका अलग है, मॉडरेट सबका अलग है। अब बरतानिया की हुकूमत के पास सबसे अच्छा समय है कि भाई अब जो मर्ज़ी चाहे करो, क्योंकि कांग्रेस जो इंटरनली बहुत कमज़ोर है और बाकी कोई तो है नहीं हमें बोलने वाला, और तो कोई पार्टी है नहीं। मुस्लिम लीग की अगर बात करें तो वो तो अभी अभी स्थापित ही हुई है, तो उसका तो प्रेजेंस अभी कुछ है नहीं। तो अब जाके ब्रिटिशर्स और अपना जुल्म करना शुरू करेंगे। और इसी इसी सिलसिले में वो क्या करते हैं, 1919 में वर्ल्ड वॉर ख़त्म होने के बाद रॉलेट एक्ट लगाएँगे, जो कि हम आगे चल के देखेंगे देखेंगे। तो जब ये गांधी जी आते हैं तो कांग्रेस दो टुकड़ों में बढ़ चुकी है, स्वदेशी मूवमेंट जो है शुरू होके वो भी फेल हो चुका है और पार्टीशन जो है बंगाल का हो चुका था। उसके बाद अगर बात करें, गांधी जी आते हैं इंडिया में और वो घूमे इंडिया में, कांग्रेस ज्वाइन किया, अलग अलग सेशंस अटेंड किए। एक सेशंस में एक अधिवेशन के दौरान एक किसान उनके सामने आता है और कहता है कि सर, हमने सुना है कि आपने सत्याग्रह किया हुआ है चंपारण वहाँ पे साउथ अफ्रीका में, हमें भी कुछ ऐसी परेशानी है, हमारे साथ भी ब्रिटिशर्स बहुत जुल्म कर रहे हैं, क्या आप हमारा साथ देंगे? वो किसान थे राजकुमार शुक्ला और वो आए थे चंपारण से। उन्होंने कहा कि हमें जो है फ्रीडम नहीं है किसानी करने की, हम लोग हैं तो किसान, ज़मीनें भी हमारी है बट फ्रीडम नहीं है। तो गांधी जी ने पूछा कि क्यों फ्रीडम नहीं है भाई? तो राजकुमार शुक्ल कहते हैं कि हमारे यहाँ बिहार में क्या सिस्टम है, तीन काठिया सिस्टम है। अब तीन काठिया सिस्टम क्या होता है? तो अगर आप यूपी बिहार से बिलोंग करते हो तो आपको पता होगा लैंड की एक यूनिट होती है बीघा, और एक बीघे में आता हमारा बीस कट्ठा। तो अंग्रेज़ों ने कहा था कि हर एक बीघे में आपके बीस कट्ठे होते हैं, तो इस बीस कट्ठे में आपको तीन कट्ठा रिजर्व रखना पड़ेगा और इस तीन कट्ठे में आपको केवल और केवल इंडिगो की ही खेती करनी है। यहाँ पे दिक्कत दो थी, एक तो ये तीन कट्ठा ऑक्यूपाइड हो गया तो अब और कुछ नहीं उगा सकते, और ये जो कमर्शियल क्रॉप है उगा के हमें अंग्रेज़ों को ही बेचना और किसी को बेच नहीं सकते, तो प्राइसिंग भी आपको पता ही है, इसमें कोई निगोशिएशन नहीं होगी। और दूसरी समस्या ये थी कि वो जो तीन कट्ठा जिस पे इंडिगो उगाया जाता था वो तीन कट्ठा आपका बर्बाद होता था धीरे धीरे। लेट सपोज मैंने 2022 में अपने बीस कट्ठे में से तीन कट्ठे में नील उगाया। दो तीन सालों में वो ज़मीन बंजर हो गई, वो ना तो इंडिगो उगा सकती है अब, ना ही वो खाद्य पदार्थ उगा सकती है। लेकिन अंग्रेज़ों की नज़र में तो अभी भी हमारे पास बीस कट्ठा ज़मीन है, तो है तो कहने को हमारी अभी हमारे पास सत्रह कट्ठा ज़मीन ही, तीस, तीन तो बर्बाद हो चुकी है। अब इस सत्रह में से फिर हमें चौदह रखना पड़ेगा खाद्य पदार्थों और जो भी हम अपना करना चाहते हैं उसके लिए, और तीन कट्ठा हमें फिर रिजर्व रखना पड़ेगा। इससे बहुत प्रेशर क्रिएट होता था और लगान जो है वो तो अलग से देना ही है। तो गांधी जी इसको लेके फिर वहाँ पे सत्याग्रह लॉन्च करेंगे एंड अल्टीमेटली चंपारण में टीनेंसी रिफॉर्म्स लाए जाते हैं और ये जो तीन काठे सिस्टम है उसको एबॉलिश किया जाता है। फिर गांधी जी को अपनी होम स्टेट से बुलावा आता है, खेड़ा से, वहाँ पे गाँव में किसानों को ये समस्या आई थी कि उस साल बारिश नहीं हुई थी प्रॉपर और लगान भरना था, तो वो चाह रहे थे बरतानिया की हुकूमत से कि कैसे भी करके उन्हें रमिशन मिले, थोड़ी सी रियायत मिल जाए, रियायत मतलब छूट मिल जाए टैक्स पे करने में, और वो ब्रिटिशर्स मान नहीं रहे थे। तो ब्रिटिशर्स के साथ वहाँ पे भी सत्याग्रह किया जाता है और अल्टीमेटली ब्रिटिशर्स ने कहा कि जो लोग पे कर सकते हैं टैक्सेस वो पे करें, जो नहीं कर सकते उनके लिए हमने छूट दे दी है। तीसरा बहुत अहम सत्याग्रह था वो मिल स्ट्राइक था एक बेसिकली अहमदाबाद में। मिल वर्कर्स स्ट्राइक इसलिए कर रहे थे क्योंकि उनकी वेजेस नहीं बढ़ाई जा रही थी और ऊपर से वर्किंग कंडीशंस बहुत पुअर थे, लगातार काम कराया जा रहा था। तो वहाँ पे भी गांधी जी स्टैंड आउट करते हैं एंड मिल वर्कर्स के लिए स्टैंड किया एंड अल्टीमेटली वेजेस बढ़ाए जाते हैं और वर्किंग कंडीशंस भी थोड़े थोड़े रिलैक्स किए जाएंगे। तो ये जो तीन रीजनल सत्याग्रह थे इसको सक्सेसफुली कंप्लीट करके गांधी जी ने जो अपने डंका है वो बजा दिया था। गांधी जी को बहुत सारे लोग जानने लगे थे। अब गांधी जी को एक बड़ा मंच मिल गया रॉलेट एक्ट के तौर पे, तो गांधी जी रॉलेट सत्याग्रह लॉन्च करेंगे। रॉलेट सत्याग्रह के पीछे का रीज़न बात करें तो रीज़न जो है हमारा रॉलेट एक्ट है। रॉलेट एक्ट क्या होता है? तो 1919 में जब ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हमारा ख़त्म हुआ तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान कांग्रेस की लीडरशिप के साथ अंग्रेज़ों का करार हुआ था कि अगर आप लोग हमें लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में सपोर्ट करोगे, आप लोग अभी कोई इंस्टेबिलिटी क्रिएट नहीं करोगे, तो आने वाले समय में जब ये वर्ल्ड वॉर ख़त्म होगा हम आपके लिए रिप्रेजेंटेशन देंगे गवर्नमेंट में या कुछ अच्छे चीज़ों पर हम लोग विचार कर सकते हैं। बट जब ये वर्ल्ड वॉर फर्स्ट ख़त्म हुआ तो इंडिया को as a colony you lose नहीं करना चाहते थे ब्रिटिशर्स, क्योंकि पैसों की सख्त ज़रूरत है और इंडिया तो सोने की चिड़िया है। तो उन्होंने कहा कि जो भी करार हमने किया था वो सारी चीज़ें कैंसिल हो गई, अब हम इस पर कोई बात नहीं करेंगे, और उल्टा उन्होंने रॉलेट एक्ट लगा दिया। इसमें दो बहुत क्रूड प्रोविज़न थे, एक तो कि प्रेस को सेंसर किया जाएगा, जो भी रीजनल प्रेस होते थे, जो भी इंडिया के लोग अखबार वगैरह छापते थे उनको सेंसर किया जाएगा। पहले वो चीज़ें ब्रिटिशर्स देखेंगे कि भाई इसमें कौन-कौन सी चीज़ें लिखी गई है जो अच्छी नहीं है मेरे खिलाफ, तो उसको काट देते थे। और दूसरी चीज़ कि किसी भी आदमी को बिना ट्रायल चलाए, बिना बिना मुकदमा चलाए डिटेन किया जा सकता था, नज़रबंद किया जा सकता था, या साधारण शब्दों में कहें तो जेल भेजा जा सकता था। ये तो कहीं से भी ह्यूमन नहीं है, ये मानवतावादी अधिकारों के हमेशा खिलाफ है। तो इसको लेके सारे लोग बगावत कर रहे थे और गांधी जी को मंच मिल गया। इन्होंने कहा कि चलो तुम लोग पहले से परेशान हो, और सबसे ज़्यादा परेशान थे पंजाब के लोग, क्योंकि कांग्रेस ने इन ब्रिटिश आर्मी में जो लोग काम कर रहे थे, इंडियन लोग, उनको मनाया था कि आप लोग भले ही आपको लगता है कि ब्रिटिशर्स की तरफ से आप लड़ रहे हो, बट आप हमारी तरफ से लड़ रहे हो। अगर इस लड़ाई में ब्रिटिशर्स की जीत होगी तो अपने देश का ही फ़ायदा होगा। वो लोगों, उन लोगों ने वायदा किया हुआ है कि वो लोग हमारे सहूलियत के लिए कुछ सोचेंगे। तो पंजाब में ज़्यादातर मात्रा में जो सैनिक थे ब्रिटिश सेना में, इंडियन सैनिक, वो पंजाब हरियाणा से ही आते थे। तो उनको लगा कि हमारे साथ धोखा हुआ है। गांधी जी को एक अच्छा मंच मिल गया और उन्होंने जो है रॉलेट सत्याग्रह ऑफिशियली लॉन्च कर दिया नाइनटीन नाइनटीन में ही। और ये जो रॉलेट सत्याग्रह था वाइडली पॉपुलर था नॉर्थ एंड ईस्ट इंडिया में, खास करके पंजाब में तो बहुत इंटेंस था। पूरी की पूरी आवाम जो है वो सड़कों पर उतर आई थी। ये सत्याग्रह कुछ दिनों तक और चलता, लेकिन इससे पहले क्या होता है, जलियांवाला बाग मैसेकर हो गया। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को पंजाब के दो बड़े लीडर थे, सैफुद्दीन किचलू और यशपाल शर्मा, उनको कैद कर लिया गया अंग्रेज़ों के द्वारा। गांधी जी वगैरह को तो पहले ही पंजाब नहीं जाने दिया गया था, उनको डिटेन कर लिया पहले ही। तो अब लोगों को लगा कि जब हमारे लीडर्स ही नहीं है तो हम लोग एक मीटिंग कर लेते हैं। जालियांवाला बाग नाम से एक प्लेस था, वहाँ पे सारे लोग मीटिंग करने वाले थे कि आगे हम लोग इसको कैसे फॉरवर्ड ले जाएंगे। तो वहाँ पे जब एक ख़बर लगी डायर नाम के एक कमांडर को, तो वो वहाँ पे आर्मी लेके पहुँचता है, पूरा का पूरा जो बाग है उसको इंसर्कल कर लेता है, जो गेट्स हैं उनको बंद करके, और निहत्थे लोगों पे अंधाधुंध फायरिंग करता है। सैकड़ों लोगों की जानें गई, हज़ारों लोग घायल हुए और पूरी दुनिया में इसको क्रिटिसाइज़ करा गया। बहुत सारे लोगों के बीच आक्रोश उठ गया। एंड ये जो अहिंसक प्रदर्शन था जो अभी तक रॉलेट सत्याग्रह के नाम से चल रहा था, ये अब हिंसक हो गया था। जगह जगह बरतानिया के लोगों के ऊपर, ऑफिशियल्स के ऊपर आक्रमण हुए, घरों को जलाया गया, ऑफिसर्स को जलाया गया। और गांधी जी कभी भी कुछ भी कर सकते थे, बट अपने एथिक्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते थे। जब उन्होंने देखा कि ये जो प्रदर्शन है वो हिंसक होते जा रहा, तो उन्होंने रॉलेट सत्याग्रह को वापस ले लिया। इसको लेकर हालांकि बहुत क्रिटिसाइज़ भी करा जाता है, बट अब एक बात तो क्लियर थी कि गांधी जी जो है वो नेशन वाइड फेम पा चुके हैं। अब इन्हें कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक, गुजरात से लेकर अरुणाचल तक लोग जानने लगे थे। अब ये क्या करते हैं, अब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की बारी थी। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, रॉलेट सत्याग्रह तो उन्होंने पहले ही लिया हुआ था, रॉलेट एक्ट वापस नहीं लिया गया, रॉलेट एक्ट अभी भी चल ही रहा था। तो इन्होंने सोचा कि रॉलेट सत्याग्रह जो हमने लिया है वापस ले लिया है, तो अब कुछ और शुरू करना पड़ेगा जिससे ये जो ब्रिटिशर्स है उनकी जो पूरी बेस है वो जड़ तलक उखड़ जाए। तो उन्होंने फिर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू किया। इसमें रीज़न बेसिकली वही दो रीज़न थे, एक तो जलियांवाला बाग मैसाकर और दूसरा रॉलेट एक्ट। इसके साथ खिलाफत मूवमेंट को भी शुरू किया गया। ठीक है, उस ज़माने में खिलाफत मूवमेंट उन्नीस सौ उन्नीस से ही चल रहा था, नॉन कॉपरेशन तो उन्नीस सौ बीस में शुरू किया गया, उन्नीस सौ बीस एक अगस्त को। तो खिलाफत क्यों चल रहा था, छोटा सा मैं इंट्रोडक्शन देता हूँ। खिलाफत बेसिकली इसलिए चल रहा था क्योंकि नाइनटीन नाइनटीन में क्या होता है, टर्की जो है वो रिपब्लिक बना एंड ऑटोमन एम्पायर को डिसॉल्व कर दिया गया। जैसे ही ऑटोमन एम्पायर डिसॉल्व हुआ तो जो कैलिफेट की पोजीशन थी, जो अब तक ऑटोमन सुल्तान होल्ड करते थे, वो पोजीशन भी डिसॉल्व हो गई। एंड कैलिफेट्स, खलीफा के साथ जितने भी मुसलमान हैं उन सबके सेंटिमेंट्स जुड़े होते हैं कि वो उनके स्पिरिचुअल लीडर होते हैं। तो जितने भी मुसलमान थे दुनिया भर के, वो इस बात को लेके प्रोटेस्ट कर रहे थे कि हमारे ऑटोमन एम्पायर के जो सुल्तान हैं उनकी पोजीशन को आप फिर से बहाल करें जो आपने बर्खास्त की है, एंड उनको इतना रिसोर्स, इतनी टेरिटरी दें कि वो जो हमारे दो इंपॉर्टेंट मस्जिद है मक्का और मदीना, उसको प्रोटेक्ट कर सके और कल को इस्लाम के लिए, हित के लिए, इंटरेस्ट के लिए काम भी कर सके। अगर कुछ कॉम्प्रोमाइज़ कहीं पे उनको लगे कि भाई इस्लाम के इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज़ किया रहा तो वो स्टैंड आउट भी कर सके।
लेकिन इस बात को लेकर ब्रिटिशर्स नहीं मानते, तो यहाँ पे खिलाफत आंदोलन शुरू किया जाता है। मोहम्मद अली जौहर और उनके भाई जो थे शौकत अली, ये सब सारे लोग शुरू करते हैं। बहुत सारे और भी लीडर्स थे मुस्लिम। तो गांधी जी ने देखा कि भाई खिलाफत आंदोलन और जो हम लोग नॉन कॉपरेशन शुरू करने वाले हैं, दोनों का मकसद एक ही है कि ब्रिटिश राज को झकझोरना, लेकिन मंजिल अलग अलग, मंजिल एक है बट रास्ता अलग अलग है, तो क्यों ना रास्ते को एक बना लिया जाए। इससे क्या होगा कि एक तो ब्रिटिशर्स पर प्रेशर अच्छा खासा बनेगा और ऊपर से कम्युनल हारमोनी बन जाएगी। हिंदुस्तान के मुसलमान हिंदुओं के लिए लड़ रहे होंगे, नॉट हिंदू के लिए, मतलब ओवर एंड ऑल पूरी कंट्री के लिए लड़ रहे होंगे, एंड हिंदू जो है नॉन मुस्लिम्स जो है मुसलमानों के इंटरेस्ट के लिए लड़ रहे होंगे। तो इससे बढ़िया चीज़ क्या हो सकती है। तो मर्जर किया जाता है खिलाफत आंदोलन एंड नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का, और 1 अगस्त 1920 को फाइनली ये जो मूवमेंट है वो लॉन्च किया जाएगा। मूवमेंट में घटनाओं का क्रम कुछ इस तरीके से था। सबसे पहले तो विदेशी कपड़ों को जलाया जाता है, विदेशी सामानों को जलाया जाता है, क्योंकि इकोनॉमिकली कमज़ोर करना सबसे पहली प्रायोरिटी थी। उसके बाद स्टूडेंट्स स्कूल बाइकआउट करते हैं, लॉयर्स ने कोर्ट में जाना छोड़ दिया, मिल वर्कर्स स्ट्राइक पे चले गए कि हम लोग फैक्ट्रीज़ में काम नहीं करेंगे। इससे फैक्ट्रीज़ में काम बहुत बाधित हुआ, प्रोडक्शन पूरा ठप हो चुका था। अवध के फार्मर्स टैक्स नहीं पे करते हैं, फॉरेस्ट लॉज जो आंध्रा में लगाए गए थे कि भाई ये ट्राइबल वो ट्राइबल इस जंगल में नहीं जा सकते, उन सबको वायलेट किया गया कि भाई जंगल हमारे हैं, हमने यहाँ पे सदियों से सर्व किया है, तो तुम कौन होते हो हमें रोकने वाले। तो ये सारी चीज़ें थी। कंक्लूज़न क्या हुआ, तो ये जो ब्रिटिश राज था आफ्टर 1857 पहली बार इतना ज़्यादा शेकन हुआ, पहली बार इतना ज़्यादा वो झकझोरा जा चुका था। ब्रिटिश राज वॉज कम्प्लीटली शेकन। उन्होंने कभी ऐसा इमेजिन भी नहीं किया था कि एक नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट होगा और हम लोगों पे इतना प्रेशर आएगा। अठारह सौ सत्तावन तो कम्प्लीटली वायलेंट था, उतना प्रेशर उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि दोबारा हम लोग झेलेंगे, और वो भी किसी नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट में, बट वो हुआ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली चौड़ा चौड़ी एक गांव है हमारा गोरखपुर में, वहाँ पे क्या होता है, इतना ज़्यादा आक्रोश बढ़ गया था लोगों के बीच कि उन्होंने एक पुलिस थाने में गेट वगैरह बंद करके आग लगा दी, जिससे 22 जो पुलिस वाले थे वो मर गए। अब चाहे वो पुलिस वाले इंडियंस थे या अंग्रेज़ थे, फ़र्क नहीं पड़ता, बट वो आदमी थे। और गांधी जी ने देखा कि जब ये प्रदर्शन हिंसक होता जा रहा तो उन्होंने इस आंदोलन को वापस ले लिया। इस आंदोलन को वापस लेने के बाद दो चीज़ें हुई। एक तो गांधी जी थोड़े दिन के लिए पॉलिटिक्स से संन्यास लेके सोशल रिफॉर्म वगैरह पे फोकस करते हैं, एंड दूसरी चीज़, एक जो तबका था एक्सट्रीमिस्ट का, जिसको हम कहते हैं धड़म दल के लोग, वो गांधी जी से बहुत नाराज़ हो गए। उन्हें ऐसा लगा कि गांधी जी अगर इस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को 2-3 सालों तक और चलाते तो हो सकता है कि नतीजा कुछ और होता, जो उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली है वो 20 साल पहले ही मिल जाती, बट गांधी जी ने इसको ऐन मौके से पहले ही वापस ले लिया। तो इसके बाद एक तबका जो रिवोल्यूशनरीज का था वो अपने स्तर से फ्रीडम मूवमेंट में फाइट करता है, जैसे राम प्रसाद बिस्मिल और भगत सिंह जैसे लोग थे, वो अपना फिर बेस बनाने में लग गए। एंड इधर गांधी जी जो है वो सोशल रिफॉर्म में लग गया। तो अभी हम लोग देखेंगे कि गांधी जी कैसे एक बहुत बड़ी जनता के लीडर के तौर पे एक्सेप्ट किए जाते हैं, कौन-कौन से ऐसे तरीके थे जिनको उन्होंने यूज़ करा। सबसे पहले तो गांधी जी के बारे में र्यूमर्स बहुत ज़्यादा थे।
और होनी भी चाहिए। जिन ब्रिटिश ऑफिसर्स को बंदूकों के ज़ोर पे नहीं झुकाया गया, उसको गांधी जी ने अहिंसा के ज़ोर पे झुका दिया। तो ऑब्वियसली सबको लगता था कि ये कोई बहुत बड़े बाबा है, बहुत बड़े योगी है और इनको देख के ब्रिटिश ऑफिशियल्स जो है वो कांपने लगते हैं। So rumours about his miraculous power spread widely which popularised him कि ये बाबा है, ये तांत्रिक है, ये वो है, वो मसीहा है। एंड इसके अलावा गांधी जी ने बहुत सारे सोशल रिफॉर्म में भी काम किया, जैसे अनटचेबिलिटी को एंड कर, करते हुए जो उन्होंने काम किया, इसमें बहुत सारे दलित तबके के लोग इनसे जुड़ते हैं। फिर सेल्फ रिलायंस को जो प्रमोट किया, क्योंकि उस ज़माने में आधुनिकीकरण हो रहा था, जगह जगह पे मशीनों का इस्तेमाल शुरू हो गया था, तो जो स्किल्ड वर्कर नहीं थे, जिनको केवल मजदूरी आती थी, उनको अनएम्प्लॉयमेंट का सामना करना पड़ता था। तो गांधी जी ने कहा कि हम लोग मशीनों का इस्तेमाल उतना ही करें जितनी ज़रूरत है। हाँ, लेकिन इसके, इसके, इसका ये मतलब नहीं कि मशीनों का इस्तेमाल छोड़ दें। हमेशा इंटरेस्ट, ह्यूमन इंटरेस्ट को हमें पहली प्रायोरिटी पर रखनी चाहिए, ठीक है। अगर जो काम मशीनों और आदमी दोनों से हो सकता है तो हम आदमी से ही क्यों ना कराएं, उनके यहाँ रोजी रोटी भी चलेगी। तो गांधी जी की बातों को तो मानने वाला कोई था नहीं, क्योंकि कैपिटलिज्म आ चुका था और सोसाइटी पूरी की पूरी जो पूंजीवादी हो चुकी थी। तो गांधी जी ने कहा कि आप लोग अगर एम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयड हो तो आप लोग चरखे से सूत काट के टेक्सटाइल प्रोड्यूस कर सकते हो खादी के। और उन्होंने जब पूछा गांधी जी से कि सर हम तो टेक्सटाइल प्रोड्यूस कर ले खादी के, बट ख़रीदेगा कौन? तो गांधी जी ने अपील की देशवासियों से कि आपको अभी अपने भाइयों के लिए खड़े होना पड़ेगा एंड आप खादी के कपड़े पहनो, क्योंकि खादी के कपड़े अगर पहनोगे तो इनके चरखे से बने हुए कपड़े हम लोग खरीद पाएंगे, नहीं तो जब तक हम लोग नायलॉन पॉलिस्टर और कॉटन सिल्क खरीदते रहेंगे तो वो ब्रिटिशर्स के पास पैसा जाएगा। तो उन्होंने सेल्फ रिलायंस को प्रमोट किया, देसी सामानों के परचेज को प्रमोट किया एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ चाइल्ड मैरिज को एबॉलिश करने के पीछे काम किया। तो इससे भी बहुत सारे सोशल रिफॉर्मर्स थे, उनके सेंटिमेंट्स गांधी जी के साथ जुड़ते हैं। ओवर एंड ऑल इन सारी अच्छी चीज़ों के लिए पहल करने के लिए गांधी जी की जो लीडरशिप है उसको पूरी दुनिया सराहती है, इंडिया भी सराहती है और इंडिया में जो इनका सपोर्ट था उसका बेस बढ़ता जाता है। Then we will talk about physical appearance. इन सब के अलावा जो उनका पहनावा था वो भी बहुत अहम रोल प्ले करता है कि क्यों लोग इनसे कनेक्ट कर पाए। अनटचेबिलिटी की बात तो सारे लीडर्स करते थे, चाइल्ड मैरिज और विधवा पुनर्विवाह विडो मैरिज की बात तो सारे लोग कहते थे, बट गांधी जी को क्यों अलग रखा जाता है? क्योंकि उन्होंने जो कॉमन लोग थे, आम जनता थी, उसके साथ उसके जैसा दिखना भी शुरू किया। जब वो भ्रमण करते हैं इंडिया में तब तक वो सूट बूट पहना करते थे। उन्होंने देखा कि मेरे देश के लोगों के पास चप्पल पहनने को नहीं है, कोट पहनने को नहीं है, तन ढकने को कपड़ा नहीं है और मैं यहाँ पे सूट बूट में चल रहा हूँ। तो उसके बाद से ही वो मिनिमलिस्टिक हो जाते हैं, मैं उतनी चीज़ इस्तेमाल करूँगा जितनी मुझे ज़रूरत है। इवन मैं खाना भी उतना ही खाऊंगा जितनी मुझे ज़रूरत है, क्योंकि ये खाना एक रिसोर्स है। मैं अगर एक्स्ट्रा खा जाऊँगा तो मेरे वज़न में बढ़ोतरी होगी, बीमारी आएगी और ये जो एक्स्ट्रा खाना मैं किसी और को दे दूँगा तो उसका पेट भर जाएगा। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखें, ऐसा नहीं कि हमेशा जितनी ज़रूरत हो उससे ज़्यादा खा जाए और इससे बीमारी का घर बन जाए हमारा शरीर। तो Gandhi ji appear like a फरीर फ़कीर एंड ये जो उनके कपड़े थे, ये जो उनका लिबास था, ये गरीबों से रेजोनेट करता था, वो आम लोगों से रेजोनेट करता था, आम लोगों से कनेक्ट कर पाते थे। तो ये भी एक अहम रोल प्ले करता है कि क्यों इनकी जो सपोर्ट कोई क्यों इनका जो सपोर्ट था वो वाइडली एकदम एक्सेप्टेड था।
Now coming to the salt satyagraha. छः आठ सालों तक पॉलिटिक्स से दूर रहने के बाद गांधी जी ने सोचा कि अब कम किया जाए। तो जब कम करेंगे तो एक मैसिव कम होना चाहिए, इसके पीछे रीज़न भी अच्छा होना चाहिए। तो उन्होंने देखा कि सॉल्ट जो कि एक बेसिक नेसेसिटी है इंडियन हाउस होल्ड की, उस पर चौदह सौ गुना टैक्स लगाया जाता है। और ये टैक्स जो है ये लगाया जाता है इसलिए ताकि जो ब्रिटिशर्स है वो पैसा कमा सकें। पहले के टाइम में सॉल्ट क्या होता था, कोस्टल इलाके में तो सॉल्ट लोग खुद ही प्रोड्यूस कर लेते थे, और जो कोस्टल इलाके में जो शहर जो कस्बा लोकेटेड नहीं था वहाँ पे जो नमक थे वो बहुत कम दामों पे लोगों को मुहैया करवाया जाता था ताकि सारे लोग पेट भर सके अपना। ये तो नेसेसिटी है, इसमें तो हम पैसा नहीं कमा सकते, इसमें तो हम ज़ाती नहीं कर सकते। लेकिन ब्रिटिशर्स ने क्या कहा कि कोई भी आदमी अब अपने से सॉल्ट उत्पादन नहीं कर सकता है, स्वयं उत्पादन सॉल्ट का मना ही है। अगर आप करते हुए पकड़े जाओगे तो आपके प्लांट को हम लोग तबाह कर देंगे, आपकी जो, आपका जो कारखाना है उसको तबाह कर देंगे, छोटा मोटा जो भी कारखाना आपने बनाया है, एंड ऊपर से आपके ऊपर कार्रवाई भी होगी। तो गांधी जी ने सॉल्ट सत्याग्रह लॉन्च किया। बेसिकली रीज़न वही था कि भाई एक तो सॉल्ट टैक्स बहुत ज़्यादा हैवी है, और ऊपर से उस ज़माने में क्या हुआ था, साइमन कमीशन आता है 1929 में। साइमन कमीशन जो है उसका काम क्या था कि 1919 में जो इंडियन काउंसिल एक्ट पारित हुआ उसको रिव्यू करना एंड आगे फिर इंडिया में क्या चीज़ें करने वाले हैं ब्रिटिशर्स उसको डिसाइड करना। तो इस साइमन कमीशन में इशू ये था कि सारे के सारे इस कमेटी में ब्रिटिशर्स ही थे और ऐसे ऐसे लोग थे जो कभी इंडिया आए भी नहीं थे, पहली बार इंडिया आ रहे थे। तो कांग्रेस और जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स थे उनकी ये डिमांड थी कि इस साइमन कमीशन में अगर हमारे हित को लेकर फैसले होने हैं तो हमारे प्रतिनिधि को भी इसमें जगह मिलनी चाहिए, हमारे नसीब का फैसला बाहर वाले कैसे कर सकते हैं। तो साइमन कमीशन को जब भगाया जाता है तो उसको लेके भी लोगों के बीच आक्रोश था कि भाई कैसे आ गया, कैसे इनको हमारे नसीब के बारे में फैसला करने की जिम्मेदारी दी गई। और ऊपर से अनफेयर टैक्सेशन ऑफ सॉल्ट जो कि एक हाउस होल्ड के ऊपर बर्डन बना हुआ था। तो salt satyagraha basically Gandhi ji launch करते हैं थर्टीन मार्च नाइनटीन थर्टी को, एंड इस दौरान इन्होंने यात्रा की पच्चीस छब्बीस दिनों तक, एंड अल्टीमेटली जो है छः अप्रैल 1930 को शुरुआत तो इन्होंने अठहत्तर वॉलंटियर से की थी, बट जब ये डांडी पहुंचते हैं, साबरमती से यात्रा शुरू हुई थी, डाबर जब डांडी पहुंचते हैं तो पचास हज़ार से ज़्यादा लोग इनके साथ जुड़ चुके थे, एंड उन सब के सामने इन्होंने वहाँ पर नमक बना के कानून तोड़ा, और इसके बाद पूरे देश में कानूनों को तोड़ने की जो प्रथा है वो चल पड़ी। जगह जगह लोग जो है सॉल्ट लॉ ब्रेक कर रहे थे, गांधी जी ने ब्रेक किया, अब जगह जगह लोग सॉल्ट लॉ ब्रेक कर रहे थे। कितनों को हम लोग अरेस्ट करेंगे, जेल थोड़ी ना भर देंगे। सॉल्ट लॉ की महत्वता क्या है, क्यों ये इतना सिग्निफिकेंट है? तो सबसे पहली चीज़ कि सॉल्ट लॉ एक ऐसा आंदोलन था जिसको ग्लोबल मीडिया ने बहुत अटेंशन दिया। इसको शुरुआत से ही अटेंशन मिला क्योंकि गांधी जी ने इस यात्रा को पैदल करने का निश्चय किया था। तो शुरुआत से ही जो लंदन की मीडिया है और अमेरिकन मीडिया, उसने गांधी जी का मजाक उड़ाया कि ये बूढ़ा आदमी कैसे साबरमती से डांडी तक की यात्रा करेगा, मुझे तो लगता है कि ये रास्ते में ही ना इसकी तबीयत ख़राब हो जाए और इसका देहांत हो जाए। बट जब ये कंप्लीट करते हैं और इतने बड़े हुजूम के सामने इस सॉल्ट लॉ को तोड़ेंगे तो सारे ग्लोबल, ग्लोबल मीडिया ने गांधी जी की, गांधी जी को अप्रिशिएट किया, इनकी सराहना की। एंड अमेरिकन मीडिया तो यहाँ तक कहती है कि ये सेंट है, ये मसीहा है, ये स्टेट्समैन है, बहुत बड़े पॉलिटिशियन है। तो ग्लोबल अटेंशन इसे मिलती है।
और इस आंदोलन में पर्टिकुलरली महिलाओं का पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा खासा था। स्वदेशी आंदोलन में भी महिलाओं का पार्टिसिपेशन था, नॉन कॉपरेशन में भी था, बट इसमें मैसिव पार्टिसिपेशन था, क्योंकि महिलाओं ने खुद ही गांधी जी को आके कहा था कि इसको आप लिमिट मत करिएगा पुरुषों तक, क्योंकि ये सॉल्ट जो है हमारे लिए भी मुद्दा है, हाउस होल्ड में ज़्यादातर काम हम लोग करते हैं, हमारे इंटरेस्ट की भी ये चीज़ है। तो गांधी जी ने कहा कि ओपन फॉर ऑल रहेगा और मैं, मुझे खुशी होगी अगर महिलाओं की तादाद ज़्यादा है तो, और भारी मात्रा में मैसिव पार्टिसिपेशन भी महिलाओं की यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। ये सारी चीज़ों को देखिए तो ग्लोबल अटेंशन, जिस तरीके से गांधी जी को हीरो के तौर पर डिपिक्ट किया गया और ऊपर से महिलाओं का जो पार्टिसिपेशन था उसको देख के ब्रिटिशर्स को अब रियलाइज़ हो चुका था कि अब जो उनका, उनकी जो ये कॉलोनी है इंडिया की वो ज़्यादा दिनों तक नहीं चलने वाली है, उनका जो औपनिवेशिक शासन है उसका अब टाइम हो चुका है। तो उन्होंने सोचा कि हम लोग लास्ट बार कांग्रेस से बातचीत करके देख लेते हैं, जो भी इंडियन स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे मुस्लिम लीग हो, दलितों की प्रतिनिधि हो या प्रिंसली स्टेट्स के लोग, उन सबसे बात करके देख लेते हैं, कुछ अगर डिस्कशन निकलता है तो ठीक है, नहीं तो फिर देखा जाएगा। तो सबसे पहले तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को रोकना ज़रूरी था। इसी सॉल्ट सत्याग्रह से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की बहुत पोलाइटली हमें कानून तोड़ना है, तो अलग अलग टाइप के कानून तोड़े गए, फॉरेस्ट लॉज तोड़े गए, ट्राइबल लॉज तोड़े गए, सॉल्ट लॉज तोड़े गए। तो लॉर्ड इरविन ने सबसे पहले गांधी जी से समझौता ये किया कि भाई ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आप वापस ले ले और बदले में जितनी भी हमने प्रिजनर्स को कैद किया हुआ है उसको रिलीज़ कर देंगे। लेकिन गांधी जी ने जब इसको रिवोक किया, इसको वापस लिया, तो बहुत क्रिटिसाइज़ यहाँ भी उनको झेलना पड़ता है क्रिटिसिज्म, क्योंकि यहाँ पे भी लॉर्ड इरविन ने उनको कोई कंक्रीट प्रॉमिस नहीं किया था कि हम लोग आपको कंप्लीट इंडिपेंडेंस दे देंगे। डोमिनियन स्टेटस की तो बात ही नहीं, क्योंकि 1929 में कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात हो चुकी है पूर्ण स्वराज की। तो इरविन ने यहाँ पे बात नहीं की पूर्ण स्वराज की, बस उन्होंने प्रिजनर्स रिहा किए और गांधी जी ने जो है वो आंदोलन वापस ले लिया। इसके बाद गांधी जी को मनाने के लिए, कांग्रेस को मनाने के लिए लंदन में गोल मेज सम्मेलन तैयार किया जाता है। गोल मेज सम्मेलन मतलब राउंड टेबल था, एक टेबल था गोल, और उसमें सारे के सारे प्रतिनिधित्व करने वाले जो लोग थे वो बैठते थे और आ, वो जो कॉन्फ्रेंस है उसमें वहाँ पे डिसीजन लिया जाता था, बेसिकली डिस्कशंस होते थे। तो पहले राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में तो कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में इरविन समझाते हैं गांधी जी को और गांधी जी जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं और वहाँ पे कोई टेंजिबल कॉन्क्लूजन नहीं निकलता, क्योंकि गांधी जी ने वहाँ पे सबकी बात रखने की कोशिश की। कांग्रेस को ऐसा प्रोजेक्ट किया गया कि वो यहाँ पे इंडियंस की बात करने को आए हैं, लेकिन मुस्लिम लीग ने कहा कि आप यहाँ पे केवल हिंदू की बात कर सकते हो क्योंकि मुसलमानों का आप प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं। सिमिलरली अंबेडकर ने कहा कि आप दलितों को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। ऐसे ही प्रिंसली स्टेट्स वालों ने कहा कि आप दलित, आप हमारे रजवाड़ों को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। तो यहाँ पे कोई टेंजिबल कॉन्क्लूजन नहीं निकलता है। इसके अलावा एक और राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई, बट उसमें कांग्रेस ने न तो गांधी जी ने पार्टिसिपेट करा था। उसके बाद क्या होता है, इलेक्शंस होते हैं 1937 के। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई 1935 में, ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस जो फेल हुए तो सोचा अंग्रेज़ों ने कि अभी क्या करते हैं, इनको मनाने के लिए इनको सरकार में कुछ रिप्रेजेंटेशन दे देते हैं, एक आखिरी लड्डू। तो कहा कि अब आप लोग इलेक्शंस लड़ सकते हो, अपनी अपनी पार्टी बनाओ और इलेक्शंस लड़ो। तो 1937 में इलेक्शंस होते हैं, कांग्रेस का पहले से ही बहुत अच्छा बेस था, तो 11 प्रोविंसेस में से उन्होंने 8 प्रोविंसेस में सरकार बना ली और बहुत बढ़िया से जो है सरकार चल रही थी। लेकिन 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू होता है और जो उस ज़माने के प्राइम मिनिस्टर थे विंस्टन चर्चिल, वो इस बात से भली भांति परिचित थे कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान हो सकता है कि इंडियन लीडर्स और जो कांग्रेस है वो इंडिया में अनस्टेबिलिटी की सिचुएशन कायम करे और इससे हमें वहाँ पे कॉलोनी जो है वो लूज़ करनी पड़ेगी। तो उन्होंने अपने ख़ास स्टैफर्ड क्रिप्स को भेजा, उनके जो मिनिस्टर थे, और उनको ये ज़िम्मेदारी दी कि आपको गांधी जी और कांग्रेस के साथ नेगोशिएट करना इस बात पे कि वर्ल्ड वॉर सेकेंड में हमें उनका सपोर्ट चाहिए होगा। वर्ल्ड वॉर फ़र्स्ट नहीं, world war second. So the purpose was negotiate with Congress and Gandhi ji. लेकिन जो स्टेटस स्टेटस मतलब जो इसका नतीजा हुआ वो ये रहा कि क्रिप्स मिशन जो वो फेल हुआ। गांधी जी और कांग्रेस किसी बात पे कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं थे। यहाँ पे इवन स्टैफर्ड क्रिप्स ने कंप्लीट प्रॉमिस यहाँ पे भी नहीं किया कि हम लोग आपको इंडिपेंडेंस दे देंगे। डोमिनियन स्टेटस की बात वो बराबर कर रहे थे, तो वो तो अब एक्सेप्टेबल था ही नहीं, क्योंकि हमने ऑलरेडी जो है कंप्लीट इंडिपेंडेंस पूर्ण स्वराज को गले लगा लिया है। छब्बीस जनवरी 1930 को हमने वो भी कर लिया है, अपना स्वतंत्रता दिवस भी मना लिया है। तो ये चीज़ जो है क्रिप्स मिशन जो है वो फेल हो जाता है। क्रिप्स मिशन जब फेल हुआ तो गांधी जी को अपनी भूल का एहसास हुआ। उन्होंने सोचा कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को दोबारा बहाल करते हैं, लेकिन ये मूवमेंट अब की बार उतना ज़्यादा जोर नहीं पकड़ पाता है। तो गांधी जी ने सोचा कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट अब इतना ज़्यादा मोमेंटम नहीं है तो कुछ नया शुरू करते हैं। और इस सिलसिले में उन्होंने सबसे पहले शुरू किया quit India movement that was launched in August 1942। इसमें जो ब्रिटिशर्स वो पहले से तैयार थे, उन्होंने कांग्रेस की पूरी की पूरी टॉप लीडरशिप को पहले उठा के जेल में डाल दिया। ख़ास बात यह है कि जब कांग्रेस की सारी लीडरशिप जेल में थी तब भी ये मूवमेंट बहुत इंटेंस था, क्योंकि इसको कैरी आउट कर रहे थे स्ट्रीट्स पे, रोड पे, सड़कों पे जो युवा है वो इसका नेतृत्व कर रहे थे। और गांधी जी ने कह भी दिया था कि जब हमारा पर्पस क्लियर होता है, जब देश भावना आती है, तो कोई लीडर काम नहीं आता, एक लीडरलेस मॉब भी बहुत अच्छा प्रोटेस्ट कर सकती है। ये जो टाइम था जब कांग्रेस के लोग क्विट इंडिया मूवमेंट में लगे हुए थे एंड कैसे भी करके ब्रिटिशर से कंप्लीट इंडिपेंडेंस की मांग पे अड़े हुए थे, इस टाइम में मुस्लिम लीग जो है वो अपना बेस बढ़ा रही थी, अपना प्रेजेंस बढ़ा रही थी आज के पाकिस्तान के इलाकों में, खैबर इलाकों में, पख्तूनख्वा के इलाकों में, पंजाब के इलाकों में, सिंध के इलाकों में, क्योंकि बंगाल में तो उनका अच्छा खासा वो था ही, इन्फ्लुएंस था ही। फिर साउथ इंडिया में भी कहीं कहीं इनका अच्छा खासा इन्फ्लुएंस था, बट जो आज का पाकिस्तान है ना वहाँ पे इनका ज़ीरो प्रेजेंस था। 1937 के प्रोविंशियल इलेक्शंस में खैबर की बात करें या बलूचिस्तान के इलाके की बात करें, पंजाब की बात करें, इनको कोई भी सीट नहीं मिलती, एक दो इक्का दुक्का सीट मिलती है, बट वो जो आबादी है मुसलमानों की वहाँ पर उस हिसाब से बहुत अनजस्टिफाइड था। तो वो उस ज़माने में अपने बेसिस को एक्सपैंड कर रही थी। फिर 1946 के इलेक्शंस होते हैं, सेपरेट इलेक्टोरेट का जो कॉन्सेप्ट है वो तो हटा दिया गया है क्योंकि अंबेडकर और गांधी जी में सुलह हो चुकी है, लेकिन रिजर्व सीट होती थी कि फलानी सीट जो है मुसलमानों के लिए केवल रिजर्व है, यहाँ पे कैंडिडेट मुसलमान ही खड़ा होगा, हाँ लेकिन वोट देने सारे तबके के लोग जा सकते हैं। सेपरेट इलेक्टोरेट में क्या था कि कैंडिडेट भी उसी कम्युनिटी का होगा और वोटर्स भी उसी कम्युनिटी के होंगे। तो जो जनरल सीट थी जहाँ पे कोई रिजर्वेशन नहीं था, इस प्रोविंशियल इलेक्शन में उन्नीस सौ छियालीस के सारी की सारी सीटें कांग्रेस जीती है, और जो रिजर्व सीटें थी वहाँ पे मेजॉरिटी ऑफ द सीट जो है वो मुस्लिम लीग ने जीता। यानी कि अब जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन था वो कंप्लीट हो चुका था। ब्रिटिशर्स को अब केवल कांग्रेस से बात नहीं करनी थी, लीग से भी उनको बात करनी पड़ती, क्योंकि लीग के पास भी, मुस्लिम लीग के पास भी अच्छा खासा सपोर्ट बेस था, उनके पास भी एक मैंडेट था, जनादेश था। तो अब पॉलिटिकल लव ट्रायंगल क्रिएट हो चुका है, एक तरफ ब्रिटिशर्स है, एक तरफ कांग्रेस, एक तरफ लीग है।
अब ब्रिटिशर्स ने यहाँ पे अपना दाव खेला, इनको पता था कि कांग्रेस और लीग में बनती नहीं है, तो इन्होंने कहा कि हम लोग अब आपको आज़ाद करने को तैयार है, लेकिन आप लोग अपना सरकार बना लें। इसको लेके कैबिनेट मिशन आता है इंडिया 1946 में। इसका काम क्या था कि इंडिया को जल्दी से जल्दी आज़ाद करके हम लोग जो है बात कर ले कि भाई कैसे क्या लीग और कांग्रेस के बीच समन्वय बिठाया जा सकता है। लेकिन ये जो प्रपोजल था कि भाई यूनाइटेड इंडिया रहेगा, इंडिया एक ही रहेगा, लेकिन प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दी जाएगी। मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग के जो लीडर्स थे उनका भी ये डिमांड था। वो लोगों ने भी सेपरेट नेशन को लेके बहुत दिनों तक एक्सप्लिसिटली डिमांड नहीं किया। उन्होंने कहा कि इंडिया तो कंट्री रहेगी ही रहेगी, लेकिन जो प्रोविंसेस है जहाँ पे मुस्लिम मेजॉरिटी है वहाँ पे हमें प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दो। उनको पता था कि मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस में हमेशा सरकार हमारी ही रहेगी, तो हमें प्रोविंशियल ऑटोनॉमी चाहिए। मतलब कुछ कुछ मामलों को छोड़ के, जैसे कश्मीर में एक टाइम में प्रोविंशियल ऑटोनॉमी होती थी ना कि चार पांच मामलों को छोड़ के सारी चीज़ें वो अपना खुद देखते थे, वैसी ही चीज़ें उन्होंने यहाँ पर डिमांड की। तो उस हिसाब से प्रोविंसेस की ग्रुपिंग्स भी करी जाती है, सारे के सारे जो मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस थे एक ग्रुप में बना दिए गए। तो जो जवाहरलाल नेहरू थे वो इस बात को लेकर एग्री नहीं होते। उन्होंने कहा कि एक तो आपकी ग्रुपिंग गलत है, आपने ग्रुपिंग ऐसी की हुई है कि ये सारे के सारे जो मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस है उनको एक ही ग्रुप में डाल दिया है, और इस ग्रुप में चूंकि डाल दिया तो कल को हो सकता है ये सारे इस देश से कट भी जाए, और प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की जहाँ तक बात है तो वो हम लोग देने से रहे। तो मोहम्मद अली जिन्ना को लग गया कि जब तक जवाहरलाल नेहरू और कांग्रेस हैं तब तक हमें कोई भी ऑटोनॉमी नहीं मिलने वाली है। सो डिसएग्रीमेंट के चलते ये कैबिनेट मिशन प्लान फेल रहता है और जिन्ना ने 16 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, 16 अगस्त 1946 को, नॉट सैंतालीस, सिक्सटीन अगस्त 1946 को वो कैमरा पे आते हैं और पूरे अवाम को समझाते हैं कि जितने भी इंडिया के मुसलमान हैं वो अपने अधिकारों के लिए अब सड़कों पे आए एंड नए नेशन की डिमांड करें। उसके बाद सिलसिला शुरू होता है दंगों का। दंगे हो रहे थे बंगाल में, दंगे हो रहे थे हैदराबाद में, दिल्ली में, पंजाब में, सिंध में, बलूचिस्तान में, और इन दंगों के चलते जो है कांग्रेस की लीडरशिप को झुकना पड़ता है सेपरेट नेशन की डिमांड के सामने। वैसे तो शुरू में कोई इस बात को मानने को तैयार नहीं था कि महज दो चार लीडर्स के चलते, मतलब मोहम्मद अली जिन्ना और दो तीन लीडर्स जो इस बात को एम्फेसाइज कर रहे थे कि हमें सेपरेट नेशन चाहिए, उनके चलते हमें इंडिया को टुकड़े टुकड़े करना पड़ेगा, इंडिया को दो टुकड़े में बांटना पड़ेगा, ये चीज़ मानने को कोई तैयार नहीं था। बट सरदार वल्लभ भाई पटेल जो कि एक रियलिस्टिक नेता थे, उन्होंने कहा कि अभी अगर हम लोग सेपरेट नेशन की डिमांड पे नहीं एग्री करते हैं तो हो सकता है कि ये दंगे जो है कभी ना रुके और हमारी आवाम के बीच और कम्युनल वायलेंस बढ़ता जाए और हमारी जो हारमोनी है और डिस्टर्ब हो। तो इससे बेहतर है कि अभी सेपरेट नेशन की डिमांड पे मांग जाओ और बाद में हो सकता है तो हम लोग पाकिस्तान को अपने में मिला लेंगे, जो कि अभी तक नहीं हो पाया है। So India was independent but divided into two nations, heavy riots all around, चारों तरफ दंगे फसाद हो रहे थे। इंडिया को आज़ादी मिल चुकी थी बट जो गम था बंटवारे का वो बहुत सता रहा था, चारों तरफ खून खराबा है। गांधी जी के लिए जश्न का माहौल हो सकता था बट इन्होंने जो है अपना समय जश्न बनाने में नहीं, रॉयट विक्टिम्स के साथ बिताने में बिताया। रॉयट विक्टिम्स को कंसोल कर रहे थे, जहाँ पे दंगाई थे उनको समझा रहे थे कि भाई ये आपके भाई हैं। नोआखाली जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, वहाँ पे बात करते हैं, कांग्रेस के लीडर्स को बुलाते हैं, कहते हैं कि पाकिस्तान के लोगों ने जो भी किया, मोहम्मद अली जिन्ना की जो भी आइडियोलॉजी है।
हम उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन हमें जो है हिंदुस्तान को सभी के लिए बनाना पड़ेगा। इसीलिए जो यहाँ की माइनॉरिटीज़ है उसके लिए आप रेजोल्यूशन पास करो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कि हम लोग कभी भी उनके इंटरेस्ट का हनन नहीं होने देंगे, कभी भी उनके इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। बाद में फिर माइनॉरिटी के लिए रेजोल्यूशन पास भी होता है और कहा तो जाता है यहाँ तक कि गांधी जी जो है अंतिम सांस तक लड़े थे इस कम्युनल हारमोनी को मेंटेन करने के लिए। इवन कभी कभी उन्होंने फेवर भी किया पाकिस्तान को, ये उनके एथिक्स थे। कहा जाता है एक मसला है कि आ, ये जो पैसों को लेके बंटवारा था उसमें ये लोग कुछ छब्बीस सत्ताईस एक लाख थे, वो पाकिस्तान को नहीं देना चाहते थे। वहाँ पे गांधी जी ने जो है वो कहा कि ये उनका हक बनता है एंड आपको देना पड़ेगा। इसको लेके जो राइट विंग के लीडर्स थे, जो हिंदुत्ववादी लीडर्स थे, उनको ऐसा लगा कि भाई गांधी जी जो है वो पाकिस्तान को फेवर करते हैं एंड इसके बाद गांधी जी का एक तबका उनको लेके बहुत नाराज़ हो गया। एंड उसी तबके के एक आदमी ने थर्टी फर्स्ट जनवरी नाइनटीन फोर्टी एट को गोली मार के उनकी हत्या कर दी। So that is about the climax, independence and the partition. इसमें हमने देख लिया कि गांधी जी आखिरी के दिनों में भी कम्युनल हार्मनी को हारमोनी को लेके, पीस को लेके काम करते रहे। उनका एक ही कहना था कि भले ही हम जो है दो हो चुके हैं इंडिया और पाकिस्तान, बट हम लोग दुनिया के पटल पे हमेशा एक की तरह रहेंगे, हमेशा भाइयों की तरह रहेंगे। होप कि वो दिन भी आए। Now coming to the thing कि भाई गांधी जी के बारे में हमें इतनी चीज़ें कैसे पता चलती हैं, नोइंग द गांधी। सबसे पहली चीज़ पब्लिक स्पीचेस, जो उन्होंने पब्लिक में आके स्पीचेस दी हैं, चाहे किसी भी की भी बात करें, अगर कृपलानी की बात करें, उन्होंने जो गांधी के बारे में कहा है, गांधी जी ने खुद अपने बारे में जो कहा है उससे भी उन, उनके स्पीचेस से बहुत चीज़ें पता चलती है। फिर लेटर्स, स्पीचेस में लोग उतनी चीज़ें नहीं बताते हैं जितना लेटर्स में हमें पता चलता है, क्योंकि लेटर्स जो है थोड़े से प्राइवेट होते हैं और स्पीचेस पब्लिक है, तो लोग ऐसी चीज़ों को बताने में थोड़ा सा एहतियात बरतते हैं जो चीज़ें वो पब्लिक को नहीं बताना चाहते हैं, जो चीज़ें उन्हें लगती है कि पब्लिक को बताएंगे तो हमारी इमेज थोड़ी सी डाउन हो सकती है। लेटर्स में भी दो टाइप के लेटर आते हैं, एक बहुत हाई प्रोफाइल लेटर जो बहुत सीक्रेट होते हैं, ये भी एक अच्छा सोर्स हो सकते हैं, और एक ऐसे लेटर जो कि बाद में पब्लिक होने ही वाले थे, सबको पता था कि ये लेटर्स जब देश आज़ाद होंगे तो लोग देखना पसंद करेंगे कि कैसे वार्ता हो रही थी जवाहरलाल नेहरू की गांधी से, गांधी की राजेंद्र प्रसाद से, पटेल साहब से। तो ये लेटर्स भी एक बहुत अहम सोर्स हो सकते हैं। फिर ऑटोबायोग्राफी, गांधी जी की जो ऑटोबायोग्राफी है वो भी एक बहुत अहम सोर्स हो सकती है, बट ये भी जो है based on the point of author ये चीज़ें लिखी जाती है, हो सकता है कि बहुत सारी चीज़ें इसमें मिसिंग भी हो। एक कैटेगरी आती है फिर गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स की, जिसमें जैसे अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स की बात करें तो बहुत सारे जो पुलिसमैन थे, बहुत सारे जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे, वो गांधी जी के डे टू डे एक्टिविटीज़ पर नज़र रखते थे। जैसे वो साबरमती से मार्च करते हैं डांडी के लिए, तो बीच में क्या हो रहा था, किस गांव में वो रुक रहे हैं, क्या तकरीर दे रहे हैं, मतलब भाषण क्या दे रहे हैं, किस हिसाब से लोग उनसे जुड़ रहे हैं, ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स में दर्ज है, ब्यूरो में दर्ज है। तो ये भी एक अहम सोर्स हो सकता है। Then news papers हमारा आता है, इंग्लिश एंड रीजनल न्यूज़ पेपर्स, इसमें भी अगर मैं कहूँगा कि ये भी जो है बायस्ड होता है। इंग्लिश न्यूज़पेपर ज़्यादातर जो है वेस्टर्न कंट्रीज़ द्वारा पब्लिश किए जाते थे, तो यहाँ पे भी एक बायसनेस आपको देखने को मिलेगी। और रीजनल न्यूज़पेपर जो है चूँकि वो नेशनलिस्ट द्वारा पब्लिश किए जाते थे, तो यहाँ पे हो सकता है कि थोड़ा ज़्यादा झुकाव देखने को मिले गांधी जी की अच्छाइयों की तरफ। तो ये सारे जितने भी सोर्स है ये अहम सोर्स है, बट कोई भी जो है ये अनबाइस्ड नहीं है, ऐसा हमें ये नहीं मानना चाहिए कि इस सोर्स पे हम कम्प्लीटली रिलाई कर सकते हैं। बट इवन तो गांधी जी को जानने के लिए इतने हमारे पास सोर्सेज अवेलेबल है। बट अगेन मैं इस चीज़ को एम्फेसाइज करूँगा कि गांधी जी के बारे में जानने के लिए एक चैप्टर या एक बुक या इवन एक ग्रंथ भी बहुत कम है। आपको इनके बारे में जानना चाहिए, चाहे आप राइट विंग माइंडसेट के हो, लेफ्ट विंग माइंडसेट के हो, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से आपके सेंटिमेंट जुड़े हो, बट गांधी को आपको जानना चाहिए, क्योंकि बहुत कम ही ऐसे लीडर हुए हैं जिनको नेशन मेकिंग का क्रेडिट दिया जाता है कि इस आदमी की वजह से हमारा देश आज खड़ा है। जैसे तुर्की में आप जाएंगे तो मुस्तफ़ा कमाल जो हमारे अतातुर्क है उनको ये दर्जा दिया जाता है, ऐसे ही गांधी जी को यहाँ पे दिया जाता है, ऐसे ही इटली में गैरीबाल्डी को दिया जाता है, नेल्सन मंडेला को साउथ अफ्रीका में दिया जाता है, ऐसे ही गांधी जी को इंडिया में दिया जाता है। तो ये बात हम सब पे लाजिम है, हम पे भी आप पे भी, कि गांधी जी के बारे में अनबायस्ड होकर हम चीज़ों को पढ़ें। और अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स प्राप्त करने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने क्विज का लिंक डाल दिया है, क्विज को अटेम्प्ट करें और इस चैप्टर के नोट्स जो है वो आपको वहीं पे मिल जाएंगे क्विज अटेम्प्ट करते ही तुरंत। याद रखिए कि आप जो अपना डिटेल्स फिल कर रहे हो वो सही फिल करें, क्योंकि इनकेस अगर आपको नोट्स डिलीवर नहीं होते हैं तो हम फिर आपको कॉन्टैक्ट करेंगे। Thank you for watching, have a great day, and if you have not check the demo lecture of CUET course, आप प्लीज़ उसको चेक करें, क्योंकि बहुत शिद्दत से हमने बनाया है और प्राइसिंग उस हिसाब से रखी, सारी की सारी चीज़ें कम प्राइसिंग पे देने की कोशिश की है without compromising the quality. So do check out those lectures and अगर आपको पसंद आता है इनरोल करें, दूसरों को भी बताएं, क्योंकि आपका भी भला होगा, उनका भी भला होगा एंड हम भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सर्व कर पाएंगे। Thank you for watching.